आज हम लोग खेलने वाले Stick Army, लेकिन यार SHINCHAN और CHOP तुम लोगों ने ये कौन सा गेम लगाए? इनके पास भी यहाँ पे तीन ही बंदे हैं और मेरे पास भी यहाँ पर तीन बंदे हैं। ये तो बैटल ड्रॉ हो जाएगा। अरे बाबा ड्रॉ नहीं होगा, हम लोग जीतेंगे यार। अच्छा हम लोग जीतेंगे। और गाइस ब्लू टीम मेरी है और रेड टीम मेरे दुश्मन। अरे भाई ब्लू टीम तो ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और ब्लू टीम ने तीनों के तीनों रेड को मार दिया। और रमा आपको पता है आप ना इनको मर्ज भी कर सकते हो। अच्छा मैं इनको मर्ज कर सकता हूँ। वेट अ मिनट, मैंने इनको मर्ज किया और इनके ऊपर टोपियां आ गई। वेट अ मिनट, और ये तो दोनों के दोनों यहाँ पर खड़े हो चुके हैं। रुको दोबारा से बैटल करता हूँ। अरे बाबा ये देखो डंडा कैसे घुमा रहा है यार। वाकई CHOP ये वाला बंदा तो डंडा सही घुमा रहा है। ओके let's, अरे भाई उसके पास तो गन भी है। अरे और वहां पे उनके पास गन कहाँ से आई? लेकिन भाई हमारे लेवल टू के बंदे हैं तो मुझे लग रहा है टोपी वाले बंदे आराम से मार देंगे। मारो इस गन वाले को, गोलियां मारा दूर से खड़े होके हम लोगों को। मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर ना एक और बंदे को परचेज करता हूँ। अब मेरे पास भी गाइस गन वाला बंदा आ चुका है, rifle man. Okay let's go, battle शुरू करते हैं। Let's see कि अभी हम लोग इनको मार पाते कि नहीं। वेट अ मिनट, अरे इन लोगों के पास भी लेवल टू बंदे आ गए। अरे और हमारे पे हमारा ना यहाँ पर पूरी की पूरी हेल्थ फोर है और हमारे पे उनकी हेल्थ फाइव है। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, SHINCHAN हम लोग ही जीतेंगे। अरे यार ये डंडे वाले बंदे, अरे तुम लोग तो साथ साथ चलो, ये लोग अलग कैसे हो गए? अरे बाप रे बाप यार, वहाँ पे ये तो लेवल टू के बंदे और वहाँ पे ये लोग अलग हो गए यार। जब अलग हो गए तो क्या फर्क पड़ता है, जीत तो हम ही रहे ना। मैं ना गाइस यहाँ पर एक और बंदे को परचेज करता हूँ, private pack. I am not sure इसके अंदर से क्या निकलेगा। ओके चलो यही ले लेते हैं। मैं यहाँ पर दो परचेज करता हूँ। ओके मेरे पास दो बंदे आने चाहिए। ओ let's go guys, मेरे पास एक राइफल वाला बंदा आया, इसको मर्ज करता हूँ। ओके गाइस राइफल वाले बंदे भी हम लोगों ने लेवल टू पे कर दिए, हम लोग कोई हरा नहीं सकेगा। इसको भी लेवल टू करता हूँ और इन दोनों को मर्ज करता हूँ। गाइस ये लेवल थ्री हो चुका है। ओ भाई तीनों के तीनों बंदे तैयार हो चुके हैं। डंडे वंडे भाई रेडी कर लो। हम लोगों ने पहनना है रेड टीम को। इनको मैं यहाँ पर रखता हूँ स्क्वाड और उसके बाद राइफल में बैटल शुरू करते हैं। और और हमारे तो उनके पास तो इस दफा बहुत ज्यादा बंदे हैं, लेकिन SHINCHAN हमारे लेवल अपग्रेडेड बंदे हैं यार। ओके मैं ना गाइस यहाँ पर और बंदों को बुला दूं। देखो गाइस मैंने यहाँ पर और बंदों को बुला लिया। अरे बाप ये आपने कैसे किया यार? CHOP वॉकी टॉकी, वॉकी टॉकी से हम लोगों ने और बंदे बुला लिए। अरे मुझे लग रहा है रमा पे इस दफा हम लोग हार जाएंगे। उनका भाई सेवन की आर्मी है, हमारी सिर्फ और सिर्फ फाइव है। ओके अभी तक तो हम लोग जीत रहे हैं। मेरा एक बंदा भी अभी तक मारा नहीं गया, लेकिन ये लेवल थ्री वाले बंदे तीनों एक साथ मारे जाएंगे या फिर एक एक करके मारा जाएगा? I am not sure guys, क्योंकि ये तो एक यूनिट है लेकिन लेवल थ्री का है। आगे की तरफ यार हमारे पास जायंट्स आएंगे। अरे ये देखो यार हमारे यहाँ पर जायंट आ भी गया। ये कौन सा जायंट है? ये कोई नया यूनिट है या फिर ये लेवल फोर है? पता नहीं। अब ये तो हम लोग को बात है पता चलेगा यार। लेकिन वहाँ पे जायंट बहुत खतरनाक है यार। जब ये जायंट हमारे भाई साहब ये क्या कर रहा है यार, ये तो जमीन फोड़ देगा। लेकिन don't worry guys, हमारे पास दो गनमैन है, इनको हम लोगों ने लेवल टू पे किया था और उसके बाद लेवल, अरे हमारा एक बंदा मारा गया। चलो कम से कम हम लोगों को ये कंफर्म हो गया कि तीनों के तीनों बंदे नहीं मारे जाएंगे, बल्कि इन तीनों में से एक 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 अलग अलग बंदे मारा जाएंगे। ओके गाइस मैं यहाँ पर एक और परचेज करता हूँ और let's see के मुझे यहाँ पर जायंट मिला कि नहीं। नहीं गाइस मुझे यहाँ पर जायंट तो नहीं मिला, लेकिन चलो ठीक है, कम से कम हम लोग को एक बंदा तो यहाँ पर मिल चुका है। बैटल शुरू करते हैं। अरे तो यार उनके पास तीन गनमैन है, तीन गनमैन है उनके पास। ओके और लेवल टू के बंदे और साथ में लेवल वन के दो बंदे। हमारे पास लेवल थ्री के बंदे हैं। Don't worry about it, हमारी टीम ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। और ये जो तीन गनमैन है ना वो सिंगल सिंगल है। हमारे पास जो गनमैन है वो लेवल टू के गनमैन है। तो मुझे लग रहा है रेड टीम को अभी भी हम लोग आराम से मारेंगे, लेकिन अब मुझे लग रहा है कि आगे की तरफ गेम डिफिकल्ट होने वाला है। मैं यहाँ पर कुछ और बंदों को परचेज करता हूँ। अरे यार भाई तुम लोग मुझे वो जायंट दोगे कि नहीं दोगे? अरे रमा पे इनको मर्ज करो। ओके मैंने मर्ज किया। भाई ये लेवल टू का स्क्वाड है, ये लेवल थ्री का है, ओके और ये लेवल टू का है। चलो ठीक है गाइस हम लोग दोबारा से बैटल को शुरू करते हैं। अरे वहाँ पे आपको पता है आप रीइंफोर्समेंट भी बुला सकते हो यार, तो अभी के अभी बुला लेते हैं ना। ओके गाइस यहाँ पर और बंदे आ चुके हैं। वैसे यार मुझे रीइंफोर्समेंट बुलाने की जरूरत नहीं थी। अरे हाँ रमा पे दोबारा बुलाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं, क्योंकि रमा पे अभी तो हम लोग जीत रहे हैं। हाँ अभी तो हम लोग जीत रहे हैं, हम लोग को दोबारा बुलाने की जरूरत नहीं है। मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर एक और परचेज करता हूँ। भाई गनमैन मिल गया। ओके गाइस अभी हमारे पास यहाँ पर एक और गनमैन आ चुका है, लेकिन ये लेवल वन का है। तुम्हें मैं एक चीज दिखा दूंगा। देखो अभी हम लोगों ने ये फाइंड किए, लेकिन ये सारे के सारे ट्रूप्स हम लोगों को मिलने वाले हैं। हम लोगों को एक डॉग भी मिलेगा, टैंक भी मिलेगा, बाइकर्स और साथ में, अरे भाई ये तो थेनोस के हाथ वाला बंदा लग रहा है। और रमाल अभी तो हम लोग को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग बंदे मिलेंगे। अरे वाकई रमा पे अभी तो गेम शुरू हुई है। देखो हम पे हम लोग कितने बंदे मिलते हैं यार। मैं यहाँ पर रीइंफोर्समेंट बुला लेता हूँ। आज मेरे भाई मारो इनकी ऐसी की तैसी। अरे गाइस ये लोग बहुत वीक हैं, लेकिन ये इतना ज्यादा जल्दी मरे नहीं। मुझे लग रहा था इस दफा इनकी आर्मी ज्यादा स्ट्रॉन्ग थी। अरे चलो यार वहाँ पे एक और दफा बैटल को शुरू करते हैं और ये फाइनल बैटल होने वाली, उसके बाद पता नहीं क्या होगा। ये लेवल टेन है और यार वहाँ पे इस दफा तो यार इनकी आर्मी बहुत स्ट्रॉन्ग है यार। जब इनकी आर्मी स्ट्रॉन्ग है तो क्या हमारी आर्मी वीक है? हमारी आर्मी भी यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग है। लेवल थ्री के और उसके बाद लेवल टू के बंदे फ्रंट पे लड़ रहे हैं और उसके बाद लेवल टू के गनमैन है पीछे की तरफ और उसके बाद हमारे पास एक लेवल वन का भी है। और लेकिन यार वहाँ पे हमारे सारे के सारे बंदे मारे गए। अरे ये क्या बात हुई? बाप रे बाप यार, बाप ये तो बहुत गलत हो गया यार। भाई जो मुझे लग रहा था कि मैं जीत जाऊंगा, अच्छा तुम लोग जीत गए। दोबारा बैटल को शुरू करता हूँ। अरे यार वहाँ पे मुझे लगता है कि हम लोगों को ना फॉर्मेशन चेंज करनी पड़ेगी। हाँ SHINCHAN फॉर्मेशन चेंज करनी पड़ेगी, लेकिन मुझे लग रहा है कि फॉर्मेशन चेंज करने का प्रॉब्लम नहीं है यार। यहाँ पर हम लोगों की फॉर्मेशन पहले से बहुत अच्छी थी। इस दफा तो यार हम लोग जायंट को भी नहीं मार सके। ओके ओके, अरे यार भाई इस दफा तो हम लोग बहुत बुरे तरीके से आ रहे हैं यार। पहले तो हम लोग थोड़ा सा अच्छा खेल गए थे, लेकिन नहीं इस दफा तो बुरे तरीके से मारे गए। तुम्हारी ऐसी की तैसी, हम लोग इसको कैसे क्रॉस करेंगे यार? अरे पता नहीं यार हमारे हम लोग को यहाँ पर एक और ट्रूप को परचेज करना पड़ेगा। लेकिन SHINCHAN मेरे पास तो पैसे भी नहीं है। रुको मैं थोड़ा सा फॉर्मेशन को चेंज करके देखता हूँ। इनको यहाँ पर रखता हूँ और I guess इसको थोड़ा पीछे रख लेता हूँ, इसको यहाँ पर रखता हूँ। देखता हूँ गाइस कि इससे कोई फर्क पड़ता है कि नहीं। मैंने इनको फैला फैला के रख दिया है ताकि भाई एक ट्रूप से दूसरे ट्रूप तक जाने के लिए उनको थोड़ा सा टाइम लगे। ओके दोबारा बैटल को शुरू करता हूँ। Let's see इस दफा क्या होता है। अरे मुझे लग रहा है इस दफा हम लोग पक्का जीतेंगे। SHINCHAN मुझे लग रहा है कि हम लोग नहीं जीतेंगे, क्योंकि यार उनके बंदे तो यहाँ पर मारे नहीं जा रहे, लेकिन हमारे बंदे मारे जा रहे हैं। वैसे अब फॉर्मेशन चेंज करने का देखो थोड़ा सा बेनिफिट हुआ यार, चॉप थोड़ा सा बेनिफिट हुआ है, लेकिन यार वो गनमैन तो बहुत स्ट्रॉन्ग है। ओके नहीं नहीं नहीं, नहीं भाई रेड टीम में तो मैं छोड़ूंगा नहीं। तुम लोग अभी बहुत नाच रहे हो ना, तुम्हारे पास ज्यादा पैसे हैं इसलिए। और रमा अभी हम लोग इनको कैसे मारेंगे यार? रमा इनके पास जो जाइंट है ना, ये कुछ ज्यादा ही जाइंट है। वही तो मैं कह रहा हूँ, इनके पास जाइंट कुछ ज्यादा ही जाइंट है। और उसके बाद यार ये जो पीछे लेवल टू के गनमैन है ना, वो अभी बहुत ज्यादा डैमेज दे रहे हैं। क्या करूं आखिर इसको? अरे जाइंट तू तो मर जा कम से कम। अरे ये क्या बात है, यहाँ पर तो अभी जाइंट भी नहीं मरा।
ये तो बहुत बुरा हुआ यार, तो बहुत यार हम लोग जायंट को भी नहीं मार सके यार। भाई क्या किया जाए, क्या किया जाए, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। मेरे पास तो पैसे भी नहीं है, मैंने मर्ज भी कर रखे हैं सारे के सारे। ये कितने का मिलेगा? अरे यार इसके लिए तो ऐड देखना पड़ेगा और मैं ऐड नहीं देख सकता क्योंकि भाई इंटरनेट ही बंद है मेरे पास। कोई बात नहीं, यहाँ पर हम लोग को स्पिन मिल जाएगा छह मिनट के अंदर, क्या पता हम लोग को तीन हजार तीन सौ साठ मिल जाए। वैसे तीन हजार तीन सौ साठ मिल जाएंगे तो क्या ही फर्क पड़ेगा। रुको मैं यहाँ पर कुछ और करने की कोशिश करता हूँ, हम लोगों को कहीं ना कहीं से तो पैसे मिलने चाहिए। अरे फिक्र मत करो यार, हमारे पे पैडा को शुरू करो। और मुझे लग रहा है इस दफा हम लोग पक्का जीतेंगे। SHINCHAN नहीं जीत पा रहे यार हम लोग, इनकी टीम बहुत स्ट्रॉन्ग है। और उसके बाद इनके पास जो जाइंट आया ना भाई, तो बॉक्सिंग कर रहा हमारे बंदों को मार रहा है। ओके हम लोगों ने जाइंट को तो मार दिया, लेकिन जाइंट को मारने का भी क्या फायदा होगा। देखो भाई इनके ये वाले बंदे आगे की तरफ आगे नहीं गाइस, ये तो हमारे सारे के सारे बंदे मारे जाएंगे। बेचारा अकेला बचा है और अकेला राइफल मैन क्या ही करेगा। लगता है कि हम लोग को रीइंफोर्समेंट पहले नहीं बुलानी चाहिए थी, हम लोग को रीइंफोर्समेंट अभी बुलानी चाहिए थी। मुझे लग रहा है कि मुझे ना थोड़ी सी फॉर्मेशन चेंज करनी पड़ेगी। बाकी रमा भाई देखो जाइंट ये यहाँ पर क्यों आ रहा है यार, वो हमारे लेवल थ्री के बंदे के साथ लड़ना चाहिए यार। ये तो भाई आगे पीछे क्यों भाग रहा है पागल राइफल मैन। अरे यार आगे पीछे मत भाग राइफल मैन, नहीं तो मारा जाएगा। अरे रमा तो पीछे भागने का बहुत ज्यादा फायदा होगा, घंटा फायदा होगा यार। हमारे सारे के सारे बंदे मारे जा रहे हैं बार बार। रुको मैं नोट करता हूँ, इनके पास लेवल टू के दो है फ्रंट के बंदे, उसके बाद एक जाइंट और एक लेवल वन का बंदा है। राइफल में बात करें तो इनके दो बंदे हैं लेवल टू के और उसके बाद दो बंदे हैं लेवल वन के। नहीं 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 यार, ये तो भाई सारे के सारे मेरे बंदे मार रहे हैं, इनकी पावर बहुत ज्यादा है। रुको let's see कि हमारे पास पैसे आएंगे नहीं आए। अरे लेकिन यार हमारे पे एक बंदे को परचेज करने से क्या होगा, एक बंदे को परचेज करने से मैं इसको मर्ज करूंगा, ये लेवल टू का होगा, इसको मर्ज करूंगा, ये लेवल थ्री का हो जाएगा, फिर इन लेवल थ्री के बंदों को मर्ज करूंगा तो हमारे पास लेवल फोर के बंदे आ जाएंगे। यार यहाँ पे यार ये गनमैन है यार, इसको आप इसके साथ कैसे मर्ज करोगे यार। ओ अच्छा, तो गाइस मुझे ना please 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 I hope ये यार लेवल वन का राइफल मैन मिल जाए। अगर लेवल वन का राइफल मैन मिल जाएगा तो इन दोनों को मर्ज करके मैं यहाँ पर लेवल थ्री का राइफल परचेज कर लूंगा। I hope कि ऐसा ही हो। और हमारे मैं तो कल थोड़ी सी फॉर्मेशन चेंज करके देखो। चलो ठीक है, मैं इस दफा फॉर्मेशन चेंज करूंगा, लेकिन मुझे लग रहा है कि इस दफा ये वाला जायंट तो मारा जाएगा क्योंकि जायंट को सारे के सारे बंदे मिलके मार रहे हैं। अरे यार ये अकेला जायंट सबको मार देता है, ये कितना स्ट्रॉन्ग है। अरे बाबा जायंट पक्का मारा जाएगा यार। तो अब जायंट तो मारा जाएगा, लेकिन जायंट को ही तो नहीं मारना, इन राइफल मैन को भी तो मारना है। बेचारा अकेला बंदा अब इनके साथ कैसे लड़ेगा। मारो भाई तुम लोग गोलियां मार लो मुझे, लेकिन मैं छोड़ूंगा नहीं। देखते हमारे पास पैसे आएंगे नहीं आए। अरे कब आएंगे मेरे पास इनफ पैसे कि मैं यहाँ पे प्राइवेट पैक परचेज कर सकूं। और हमारे भैया ना बॉस लेवल है, I know कि ये बॉस लेवल है, इसके मुझे बहुत पैसे मिलेंगे। रुको थोड़ा सा फॉर्मेशन चेंज करता हूँ, तुम लोग ना एक साथ खड़े हो जाओ और तुम लोग ना यहाँ पर एक साथ खड़े हो। रुको वेट अ मिनट, इसको यूं रखता हूँ, इसको यूं रखता हूँ। हाँ अब देखते हैं गाइस, क्या पता कोई डिफरेंस आ जाए। अरे मुझे तो लग रहा है रमा कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा। SHINCHAN मुझे लग रहा है कि डिफरेंस तो आएगा, क्योंकि यार मैंने अभी इनको एक साथ रखा रहा है। नहीं भाई ये तो उल्टा डिफरेंस आ गया। अरे बाप रे बाप, डंडे हमारे पे हमारे राइफल मैन को मार रहा है। ये तो हमारे पे बहुत ज्यादा बुरी फॉर्मेशन थी। ये देखो सारे के सारे जिंदा है यार। हाँ भाई ये तो पहले से भी बुरी फॉर्मेशन थी, तीन बंदे जिंदा है। तो क्या किया जाए, रुको फॉर्मेशन को थोड़ा सा चेंज करता हूँ, इसको यहाँ पर रखता हूँ और इसको रखता हूँ यहाँ पर। अब देखते हैं क्या पता कोई डिफरेंस आ जाए। ओके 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 भाई, इस दफा तुम लोग इनको मार दो, हम तो लेवल टेन पे फंस चुके हैं यार। एक दफा ये लेवल टेन क्लियर हो जाए, मेरे ख्याल से न्यू वर्ल्ड आएगा। और ये ना इनका बॉस है गाइस, ये जो जाइंट है ना, ये लोग अपने बॉस को यहाँ पर साथ लेकर आ चुके हैं। ओके नहीं हाँ ये वाली फॉर्मेशन भी बहुत बुरी थी, हमारी पहले वाली फॉर्मेशन बहुत अच्छी थी, हम लोग कम से कम इन दो को तो मार पा रहे थे, लेकिन अब तो इन दो को भी नहीं मार पा रहे। चलो कोई बात नहीं गाइस, अभी हम लोगों को फिफ्टी सेकंड के बाद ये स्पिन मिल जाएगा। मुझे डायमंड्स नहीं चाहिए, मुझे या तो एक सोल्जर दे दो या तो फिर ये वाला पता नहीं क्या ये एक और पैक है, नहीं रुको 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 देख लेते हैं अभी हम लोग। नहीं यहाँ पर तो कोई भी साइन दिख नहीं रहा, तो ये पता नहीं क्या चीज है गाइस। अगर ये मिल गया तो भी अच्छा है, ये मिल गया तो भी अच्छा है। और डायमंड्स, वैसे डायमंड्स मुझे नहीं चाहिए, डायमंड्स को हम लोग करेंगे क्या? ओके डायमंड्स का हम लोग क्रेट परचेज कर सकते हैं। मुझे यहाँ पर फ्री में गाइस एक बंदा मिला, अरे कहाँ पर, हाँ ये रहा। ओके गाइस इसको मर्ज करता हूँ इसके साथ और इनको मर्ज करता हूँ। गाइस अब हमारे पास लेवल थ्री के स्नाइपर्स आ चुके हैं। मैंने अभी स्पिन भी नहीं किया, मैं यहाँ पर स्पिन, रुको रुको रुको, स्पिन हम लोग बाद में करते हैं, पहले हम लोग एक दफा बैटल को शुरू करते हैं, देखते हैं कि क्या इस दफा हम लोग जीत सकते हैं या फिर नहीं। अरे यार हमारा दूसरा बंदा आपको कहाँ पर मिला? अरे भाई वो पीछे की तरफ फ्री ऑफ कॉस्ट पड़ा हुआ था तो मैंने उसको अभी रिसीव कर लिया। अरे गाइस हम लोग जीत रहे हैं। ओके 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 तुम्हारी ऐसी की तैसी, लेट्स गो स्नाइपर्स, मारो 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 इनको मारो, मर मत जाना प्लीज। अरे फिक्र मत करो रामापा, अभी हमारे स्नाइपर्स बहुत स्ट्रॉन्ग है। नहीं SHINCHAN हमारा अकेला स्नाइपर इनको कैसे, अरे तो आगे पीछे क्या भाग रहा है, पागल है क्या? ओके ओके मार मार इसको मार, एक दफा इसको मार दे मार दे। अरे यार भाई ये कितना मूव कर रहा है। कोई बात नहीं गाइस, मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर स्पिन करता हूँ, लेट्स सी कि स्पिन से क्या मिलता है, प्लीज कोई अच्छा मिले। ओके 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 भाई मुझे बहुत ज्यादा पैसों की जरूरत है। ओके आ, ये क्या, ओ रीइंफोर्समेंट, लेट्स गो गाइस, हम लोगों को रीइंफोर्समेंट मिली है, मतलब कि हम लोग रीइंफोर्समेंट बुला सकते हैं। लेकिन मैं एक दफा दोबारा ट्राई करता हूँ, क्या पता हम लोग जीत जाएं, क्योंकि रीइंफोर्समेंट बुलाकर वेस्ट करना is not good. Okay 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 मेरे पास रीइंफोर्समेंट है तो सही। नहीं गाइस मैं अभी जानबूझ कर नहीं बुला रहा, वेट अ मिनट वेट अ मिनट, क्या पता हम लोग जीत जाए, क्या पता हम लोग जीत जाए। अगर हम लोग जीत गए तो ये रीइंफोर्समेंट हम लोग बाद में बुला लेंगे। नहीं भाई हम लोग नहीं जीत पा रहे गाइस, मुझे लग रहा है कि रीइंफोर्समेंट बुलाना ही पड़ेगा। अरे वाह क्या रमान भाई, यहाँ पर हम लोग को रीइंफोर्समेंट बुलाना ही पड़ेगा, क्योंकि रमान भाई इनकी टीम बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। भाई साहब यस, हम लोगों को रीइंफोर्समेंट बुलाना ही पड़ेगा। चलो ठीक है, वैसे रीइंफोर्समेंट से पहले मैं यहाँ पर एक यूनिट को परचेज करता हूँ, मुझे एक और गनमैन मिल गया। भाई अब तो जीतना चाहिए यार। गाइस अभी हमारे पास देखो एक और गनमैन आ गया। रुको बैटल को शुरू करते हैं। मैं अभी भी रीइंफोर्समेंट नहीं बुला रहा, मैं अपनी रीइंफोर्समेंट को ना सेव करना चाहता हूँ ताकि हम लोग बाद में यूज कर सकें। हमारे पास यहाँ पर एक और गनमैन आ चुका है। ओके एक और गनमैन क्या डिफरेंस पैदा करेगा, I am not sure. अरे यार हमारे पे यहाँ पर तो हमारे सारे के सारे बंदे मारे जा रहे हैं। वो वाला बंदा देखो आगे जाके स्नाइपर्स को मारा था। एनीवे ओ ये हुई ना बात, हम लोग जीत जाएंगे क्योंकि इनके बड़े वाले बंदे तो हम लोगों ने मार दिए। फाइनली हम लोग जीत गए। थैंक गॉड गाइस, मुझे रीइंफोर्समेंट यूज नहीं करना पड़ा। और हम लोगों को यहाँ पर स्मैशर, अच्छा इस जायंट का नाम था स्मैशर, हम लोगों को स्मैशर मिल चुका है। लेट्स गो स्मैशर। पहले तो हमें स्मैश कर रहा था, अब तुझे दुश्मन को स्मैश करना है। और हमारे पर रीइंफोर्समेंट को अभी यूज मत करना, नहीं SHINCHAN में अभी रीइंफोर्समेंट को यूज नहीं करने वाला। और अब तो हम लोग इनको मारेंगे भाई, वो मुश्किल लेवल क्लियर हो गया। अब हमारी टीम बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत पैसा आएगा। और उसके बाद इसका जो लेवल ट्वेंटी होगा ना, या यूं समझ लो कि बैटल ट्वेंटी, वो कुछ ज्यादा ही खतरनाक होगा। और यार अमान भाई यहाँ पर हम लोग को जेम्स भी मिलेंगे। हाँ हम लोगों को जेम्स तो मिलेंगे, लेकिन मुझे यहाँ पर ये क्रेट चाहिए। लेकिन गाइस आज के लिए सिर्फ इतना ही। तुम लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर लगाना। मिलता हूँ मैं तुम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।